बस साथ दिन तक रोजाना पंद्रा मिनट के लिए इसको लगाओ चेहरा टेन शर्ट तक गोरा हो बतानी जा रहे हूं एक ऐसा प्रोटीन युक्त मास्क जो कि आपके स्किन के लिए ना सिर्फ डलनेस को दूर करता हैं बलकि ये आखों के नीचे जो काले गेरे हो गए हैं कही पर भी स्किन में डाक डाक पैचे हैं या फिर आपके स्किन बहुत बहुत ज्यादा ओईली सी रहती है और इसकिन में बिल्कुल भी चमक नहीं है तो उन सबी के लिए लिए अल-फपर्पस डिस्रेमेडी शॉरली शॉरली में कह सकती हूं इतनी जादा इफेक्टिव है कि अगर आप ने इसको पंद्रा मिनिट के लिए रोजाना इस्तमाल किया तो स्किन में चार चांद लग जाएंगे तो चलिया स्टार्ट करते हो और देखते हैं कैसे आप इसको बताऊंगी किस तरह से ये अक्चुल में बैनिफिशल है और इसके लिए आपको क्या करना है फि और अगर नाइट फिर्ज के अंदर रखतीया था खस खस के जो दाने होते हैं इसको टानिंग को दूर करती है और डाक पैचेज को दूर करती है बादाम विटमिन E से भरपूर होता है जो कि स्किन के रिंकल्स फाइन लाइन को दूर करने में हल्प करता है तो यहां पर बा अच्छी तरह से अब हम इनका पेस्ट बनाएंगे तो मिक्सी में आप इसका पेस्ट ना बनाएं इस तरीके से सिल पत्थर पर इसका पेस्ट बनाएं ताकि एक्चुल में आपको बेनफिट दे और बहुत ज्यादा स्मूध इसका पेस्ट बनाना है तो एकदम पारिक यह जए बहत बैनिफिशल होता है और आपके राहता ही किन से भॉताइशिची वो नीचे की हुबसूरती को छिपा देती हैं इसलिए आप darkness को रिमुफ करने के लिए इस मास को ज़रू ट्राइ करें इस पेस्ट को आप अची तरह से बना लेंगे अची तरह से इसको पीस लेंगे और इसके साथ में यहां पर गुलाबरी का रोस वोटर डालोंगी थोड़ अब यह देखिए दोस्तो यह पेस्ट आपका तयार है यह पेस्ट आप चाहे तो ऐसे ही स्किन क्लेंसिंग के लिए यूज करेंगे तो भी बहुत बैफिशल है लेकिन अगर आप इसको और बी जाद एफेक्टिव बनाना चाहते हैं तो इसके इन तर बैने डाला है दो से इन चमच ग्राम फ्लोर यहनी बेसन और इसको अची तरह से हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद दो चमच अलेवरे जल डालेंगे और फिर से अगें इसको मिक्स कर लेंगे यह ऐसा स्मूध और पावरफुल मास्क है जो कि स्किन टैनिंग के साथ साथ डाक इन सब भी को दूर करता है इसकिन को बहुत ज्यादा ग्लोइंग साफ और गोरा करता है तो इस मास्क को चहरे पर आपने अपलाई करना है और अपलाई करने के बाद पंदा मिनटी से छोड़िए जब यह ड्राय हो चाहे तो इसकिन से रब करती हो इसको निकाल दीचिए अ